सीमित क्या होता है और अनंत क्या होता है? जब हम सीमित की बात करते हैं तो हम संख्याओं के पूरे नंबर सिस्टम की बात करते हैं। गणित मतलब एक से लेकर कोई नहीं जानता कि आखिरी नंबर क्या है। क्योंकि हम आखिरी नंबर नहीं जानते तो हमने कहा अनंत। सीमित को हम गिन सकते हैं। जो हम गिन नहीं सकते उसके लिए कैलकुलेटर बनाते हैं। जो कैलकुलेटर नहीं गिन सकते उसके लिए कंप्यूटर बनाते हैं। जो कंप्यूटर नहीं गिन सकते उसके लिए सुपर कंप्यूटर बनाते हैं। लेकिन नंबर सिस्टम वहाँ खत्म नहीं होता, बस बढ़ता जाता है। अगर आप एक सुप्रीम कंप्यूटर भी बनाएँ, तब भी आप वाकई गिन नहीं सकते, वो बस बढ़ता जाता है। तो हमने कहा कि कुछ ऐसा है जो अनंत है। मूल रूप से हम कह रहे हैं वो जो हमारी पहुँच से बाहर है। हम अनंत की बात किसी परम संख्या के रूप में नहीं कर रहे, हम उसकी बात कर रहे हैं जो हमारी पहुँच से बाहर है। हम उसे अनंत कह रहे हैं। अनंत कोई बहुत बड़ा नंबर नहीं है।
It's not a number, really.
वास्तव में ये कोई नंबर ही नहीं है, ये संख्याओं के सिस्टम से बाहर है। शून्य भी नंबर सिस्टम से बाहर है, लेकिन हमने उसे इसलिए अपनाया क्योंकि हम अपनी उंगलियों की संख्या से आगे नहीं जा पाए, तो हमने उसे अपना लिया। आप जानते हैं रोमवासी कैसे गिनते थे, उनकी गणित कितनी उलझी हुई थी। आप नहीं जानते? आप रोम संख्याओं का सिस्टम जानते हैं? 200 तक पहुँचते पहुँचते आप पागल हो जाएँगे। तो भारतीयों ने एक सिस्टम बनाया जिसे उपयोगी बनाया गया, क्योंकि अगर आप संख्याओं के सहारे ही चलेंगे तो खो जाएँगे। आपने ऐसी चीज अपनाई जो संख्याओं के सिस्टम का हिस्सा नहीं है, पर उसकी पूरक है। ऐसी चीज है शून्य। नहीं, ये लोग गणित के प्रशंसक नहीं हैं, ये भारतीय हैं। राष्ट्रीयता की भावना बढ़ रही है। तो अनंत, हम सोच रहे थे कि अनंत का क्या किया जाए। फिर भारतीय योगियों ने एक तरीका खोजा।
उन्होंने अपना हाथ इस तरह रखा। जब उनके जीवन का अनुभव अनंत हो गया, तब उन्होंने जांचा और पाया कि उनकी अपनी ऊर्जाएँ इस तरह से घूम रही थीं। जब भी वो अनंत हो जाते, उनका ऊर्जा सिस्टम ये रूप ले लेता। तो उन्होंने इसे उस चीज़ का प्रतीक बना दिया जो संख्याओं से परे है।
Or beyond number system.
तो आज आप इसे अनंत या असीम के प्रतीक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। इसे ऑर्बरस भी कहा गया है, जो एक घूमा हुआ सांप है जो अपनी ही पूंछ खा रहा है। तो ये अनंत का प्रतीक बन जाता है। ये महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि ये मौजूद है। ये हमारे अपने अनुभव में और हमारी ऊर्जा में मौजूद है कि जब हम अपने अनुभव में अनंत हो जाते हैं तो हमारी ऊर्जा इस तरह से घूमने लगती है, वरना वो इस तरह से घूमती हैं एक बढ़ते हुए स्प्रिंग के रूप में। ऐसे बढ़ते हुए स्प्रिंग को यौगिक प्रणाली में या इस संस्कृति में इसे संस्कार कहा जाता है। स्प्रिंग का मतलब ये कभी ना खत्म होने वाली प्रक्रिया है, बस हमेशा चलती ही रहती है। और इसकी प्रकृति गोलाकार है, मतलब ये एक तरह से नियंत्रित है
Within that control sphere, it goes on endlessly.
और उसी नियंत्रित घेरे में ये हमेशा चलती रहती है। और लोग चाहते हैं कि आप भी ऐसे ही हों। अगर आप थोड़ा आसपास घूमें तो उन्हें फर्क नहीं पड़ता, जब तक कि आप आसपास हैं और भाग रहे हैं। आप सत्य की खोज में ऐसे जाना चाहें तो आपका संसार इसकी अनुमति नहीं देगा। इसीलिए दुनिया में अगर आप सिगरेट पिएं, शराब पिएं या आप चाहे थोड़े-थोड़े प्रेम प्रसंग भी चलाएँ, उन्हें फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप कहें कि मैं गुरु के पास जा रहा हूँ,
The…
तो सबसे भयंकर तरीके से विरोध होगा, क्योंकि वो जानते हैं कि अब आप ऐसे जाना चाहते हैं।
the worst… the worst kind of resistance will come because they know now you're trying to go like this.
अब आपका ये चक्कर खत्म हो गया है।
Now you're done with this, this chakkar, if you go here, there also you will come.
चक्कर में अगर आप यहां वहां भी जाएँ तो वापस आ जाते हैं, लेकिन जब आप ऐसे जाने लगें तो आप खो जाते हैं उनके लिए। लेकिन आध्यात्मिक प्रक्रिया का मतलब ये नहीं कि आप कहीं भाग जाएँ, क्योंकि वो जगह जो आप रहने के लिए चुनते हैं, वो आपके जीवन की क्वालिटी तय नहीं करती। चाहे आप घर पर रहें या आश्रम में, दोनों ही जगह आप या तो मुक्त हो सकते हैं या उलझे हुए। तो जगह से फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क आपके भीतर जीवन की हलचल से पड़ता है कि इसमें किस तरह की हलचल है, क्या ये गोल चक्कर है या ये सही तरीके से घूम रही है, यानी ये अपनी अनंत प्रकृति की ओर बढ़ रही है। अगर आप इस जीवन की प्रक्रिया के द्वार खुले रखें तो ये स्वाभाविक रूप से घूमेगी, क्योंकि अनंत संभावना पूरी तरह उपलब्ध है। सृष्टि में जितना भी जीवन है वो आपके लिए उपलब्ध है। जब आप अपनी ऊर्जा को अनंत के तरीके से घुमाएँ तो जीवन अलग तरह से चलेगा, एक बिल्कुल अलग तरीके से। हम अनंत का प्रतीक स्क्रीन पर दिखाएँगे। अनंत का ये प्रतीक, ये ऐसा प्रतीक नहीं है जिसकी मनुष्यों ने कल्पना की हो। ये वाकई होता है। आपको अपना हाथ दूसरों के सिर पर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि किसे पता, हो सकता है आप भस्मासुर के अवतार हों। तो आपको ऐसी कोशिश नहीं करनी चाहिए। इसलिए मैं आपको ये नहीं बताऊँगा कि ये कोशिश कहाँ करनी है, लेकिन अगर लोग एक विशेष स्थिति में हैं और आप उनके सिर पर अपना हाथ रखें तो आप देखेंगे ऊर्जाएँ ऐसे घूम रही हैं। मैं जगह नहीं बताऊँगा ताकि आप दूसरों के साथ ये चीजें ना करें। तो ये ऐसी चीज नहीं है जिसकी हमने कल्पना की है। ये ऊर्जा का कुदरती सिलसिला है जिसमें ऊर्जा तब जाती है जब जीवन का सीमित आयाम अस्तित्व की असीम प्रकृति को छूता है। ऊर्जा सिस्टम जिसे इस शरीर को चलाने के लिए अब भी सीमित होने की जरूरत है, वो इस तरह घूमता है। अगर यह अनंत हो जाए तो ये एक व्यक्ति का जीवन नहीं होगा, ये चला जाएगा। लेकिन ये इस शरीर की सीमाओं में रहते हुए उस आयाम को छू रहा है जो अनंत है।
Now, this limited energy gets into this pattern.
तो ये सीमित ऊर्जा इस तरह घूमने लगती है। तो इसी तरह हम अनंत के प्रतीक तक पहुँचे। शून्य और अनंत दोनों भारत में बने हैं।
क्योंकि ध्यान की गहराई को जानने वाला मनुष्य चाहिए ऐसे नंबर तक पहुँचने के लिए जो कुछ नहीं है। शून्य कुछ नहीं है, अनंत भी एक तरह से कुछ नहीं है। संख्याओं के ऐसे सिस्टम तक पहुँचना जिसमें जोड़ नहीं होता, ये सिर्फ ध्यान की गहराई को जानने वाला मनुष्य कर सकता है, वरना ये नहीं किया जा सकता। तो हम अनंत का एक प्रतीक दिखाएँगे और एक छोटा बिंदु होगा जो रेखा के साथ-साथ धीरे-धीरे आगे बढ़ेगा और अनंत के प्रतीक का सफर तय करेगा। एक चक्र पूरा करने में साढ़े चार मिनट का समय लगेगा। मैं चाहता हूँ कि आप आँखों से और मन से, और हो सके तो आप अपनी भावनाएँ भी इस बिंदु से जोड़ दें, क्योंकि आप में से ज्यादातर लोग अपना मन किसी चीज पर तब तक नहीं लगा सकते जब तक आपकी भावनाएँ उससे न जुड़ जाएँ।
हथेलियाँ खुली रखें और स्थिर होकर बैठें। अपनी आँखों से ध्यान देते हुए और साथ ही मन और भावनाओं से ध्यान देते हुए अपना ध्यान पूरी तरह से सफ़ेद बिंदु पर केंद्रित करें। आँखें खुली रखें।
आँखें बंद करें और स्थिर होकर बैठें। आँखें बंद रखें और स्थिर होकर बैठें।
अपने शरीर को स्थिर रखिए, बिल्कुल स्थिर।
हर हलचल की एक शुरुआत और एक अंत होता है। स्थिरता की ना तो शुरुआत है, ना ही अंत। आप बिल्कुल स्थिर बैठिए। अपने शरीर को स्थिर रखिए, बिल्कुल स्थिर।
गुरु बिन कैसे गुण गावे, गुरु बिन कैसे गुण गावे। गुरु न माने तो गुण नहीं आवे, गुरु न माने तो गुण नहीं आवे। गुणी जन में बेगुणी कहावे। गुरु बिन कैसे गुण गावे, गुरु बिन कैसे गुण गावे, गुरु बिन कैसे गुण गावे।
अपने हिसाब से समय लेते हुए धीरे धीरे, बहुत धीरे धीरे आँखें खोलिए।